Hello students, welcome back to teaching booth. तो बेटा आज की क्लास में हम कवर करने वाले हैं अपना mathematical induction की एक्चुअल में भाई ये mathematical induction है क्या, ठीक है। ये जो चैप्टर है बेटा बहुत ही इजी चैप्टर है, सिर्फ इसकी एक ही एक्सरसाइज है, ठीक। अगर हम बात करें क्वेश्चंस की तो किसी भी बच्चे से आप पूछो उसको क्वेश्चन सोल्व करना बेटा बड़ा इजी लगता है और वो इजीली क्वेश्चन भी सोल्व कर लेता है। उससे पूछोगे तो कहेगा Mathematical Induction क्या, उसे पूछोगे तो कहेगा भैया तीन स्टेप है इसमें, सिर्फ तीन स्टेप है, तीन स्टेप लगाओ क्वेश्चन आपका हो गया। बट एक्चुअल में Mathematical Induction है क्या, इसकी समझ बेटा किसी भी बच्चे को नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे क्या है, हमारे यहाँ पे सिस्टम ही ऐसा क्रैमिंग कल्चर चलता आ रहा है, तीन स्टेप रटवाए चलो जी भैया क्वेश्चन करो। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना, ठीक। हम समझेंगे कि भाई Mathematical Induction एक्चुअल में क्या है, ठीक। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे बेटा इंडक्शन की कि भाई ये इंडक्शन क्या है। अब इस इंडक्शन को समझने से पहले, इस वर्ड को समझने से पहले बेटा आपको दो वर्ड अच्छे से समझने हैं, ठीक है। अगर आपने वो दो टर्म्स नहीं समझी, इसका मतलब ये है कि आप भैया Mathematical Induction का रट्टा लगा रहे हो, ठीक। तो वो कौन सी दो टर्म है, सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि भाई Deductive Reasoning क्या होती है और एक inductive reasoning क्या होती है। और inductive reasoning से ही Mathematical Induction का क्या हुआ बेटा, इजाद हुआ है। Mathematical Induction जो है Inductive Reasoning से ही निकला है, ठीक। तो हम समझेंगे सबसे पहले कि भाई ये Deductive Reasoning क्या है, Deductive Reasoning क्या है। तो बेटा Deductive Reasoning में क्या होते हैं, कुछ जर्नल ऑब्जर्वेशन, हम रीड करें इसको, लिखा हुआ बेटा general observation is used to prove a specific case. हम एक जनरल ऑब्जर्वेशन, जनरल फैक्ट और जनरल कंक्लूजन का यूज करते हैं स्पेसिफिक किसी केस को प्रूव करने के लिए, ठीक। सर आपकी बोली गई बात हमें समझ में नहीं आई, बेटा बिना एग्जाम्पल के तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि भाई मेरे पास एक जनरल ऑब्जर्वेशन है कि all numbers ends with zero और फाइव आर डिविजिबल बाय फाइव। एक जनरल कंक्लूजन, एक जनरल फैक्ट मेरे पास यहाँ पे है। अब इसको इसको यूज करके बेटा मैं एक स्पेसिफिक केस प्रूव करूंगा, ठीक। अब मेरे पास आया नंबर आया बेटा थर्टी फाइव। अब बताओ भैया थर्टी फाइव फाइव से डिविजिबल है कि नहीं है। मैं उठाऊंगा यहाँ पे जनरल ऑब्जर्वेशन, उसमें बोला गया था भाई जिसके लास्ट में जीरो या फिर फाइव आ रहा हो वो फाइव से डिविजिबल होता है। मैंने देख लिया भाई थर्टी फाइव के क्या आ रहा है, लास्ट में फाइव आ रहा है। It means क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब हुआ कि भाई ये क्या है, फाइव से डिविजिबल है। तो किया क्या, जनरल ऑब्जर्वेशन का यूज किया, ठीक है, और स्पेसिफिक केस पे अप्लाई किया और उसको क्या हुआ, प्रूव कर दिया, ठीक। अब एक छोटा सा केस और देखो, अब हमारे पास एक जनरल ऑब्जर्वेशन क्या है कि all fishes need water to survive.
सभी मछलियों को जिंदा रहने के लिए पानी की आवश्यकता है। ये हमारे पास क्या बेटा एक जर्नल ऑब्जर्वेशन है, ठीक। अब इस जर्नल ऑब्जर्वेशन को हम एक स्पेसिफिक केस पे अप्लाई करते हैं, जैसे कि my pet Katy is a fish. अब आप मुझे बताओ, my pet Katy is a fish, therefore Katy needs water to survive. इसीलिए भाई साहब हमारे पास भी जो पेट है वो फिश है, तो उसको भी जिंदा रहने के लिए पानी की आवश्यकता होगी, क्योंकि जर्नल कंक्लूजन में, जनरल ऑब्जर्वेशन में हमने यही देखा। ठीक सर, नहीं अभी भी क्लियर नहीं हुआ, कोई बात नहीं बेटा, एक हम एग्जांपल और देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे जनरल ऑब्जर्वेशन क्या है भैया, सीबीएसई एग्जाम में पास होने के लिए हमारे पास एक फैक्ट है कि सीबीएसई एग्जाम में पास होने के लिए हमें 33% मार्क्स चाहिए। अब राकेश ने बोला कि भाई उसके 41% मार्क्स आए हैं, तो भैया बताओ वो फेल है कि पास है, आप कैसे बताओगे? सर आपने ऊपर हमें बता दिया जर्नल कंक्लूजन, जर्नल फैक्ट हमारे पास क्या था, 30% मार्क्स, 33% मार्क्स होंगे, ठीक है, तो बच्चा क्या होगा, पास होगा। It means Rakesh पास है, क्लियर। तो हम कर क्या रहे हैं, जर्नल ऑब्जर्वेशन को स्पेसिफिक केस पे अप्लाई करके प्रूव कर रहे हैं। क्लियर हुआ? एक छोटा सा बेटा एग्जांपल और, हमने एक जर्नल ऑब्जर्वेशन ये देखी कि भाई जो कंट्रियां, जो जितने भी हमारे देश हैं, ठीक है, जहां पे सबसे ज्यादा गरीबी है, सबसे ज्यादा क्राइम वही होता है, ठीक। जहां पे जिस देश में सबसे ज्यादा गरीबी होती है बेटा, वहां सबसे ज्यादा क्राइम होता है, ठीक। ये क्या हुआ, हमारे पास एक जर्नल फैक्ट हुआ, जनरल ऑब्जर्वेशन हुआ। अब मैं आपको बोलूं कि जो नाइजीरिया है, नाइजीरिया बहुत ही गरीब कंट्री है, तो वहां से आप क्या उसका मतलब यहां से आप क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो? जनरल ऑब्जर्वेशन बेटा उस स्पेसिफिक कंट्री पे लगा सकते हो नाइजीरिया के ऊपर, और आप ये बोल सकते हो कि भाई अगर वहां पे बहुत ज्यादा गरीबी है, इसका मतलब क्या हो, वहां पे क्राइम जरूर होगा। तो समझ में आया Deductive Reasoning क्या है? तो Deductive Reasoning बेटा हमारी बड़ी मतलब कहते हैं बहुत ही कंक्रीट, बहुत ही सॉलिड होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास एक फैक्ट, वेल एस्टेब्लिश्ड फैक्ट होते हैं, जिसका यूज करके हम स्पेसिफिक केस पे अप्लाई करके उसको प्रूव करते हैं, ठीक। तो Deductive Reasoning बेटा हमारा यहाँ पे क्लियर हुआ। तो आप इसको कॉपी कर सकते हो रेफरेंस के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि भाई हमारा inductive Reasoning क्या होता है। अब हम देखते हैं बेटा inductive Reasoning क्या होती है, ठीक। तो inductive Reasoning जो है वो Deductive Reasoning का बेटा बिल्कुल उल्टा है। कहने का मतलब ये हुआ कि इसमें क्या हुआ, इसमें हम सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस को यूज करके, सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस की स्टडी करके, ठीक है, हम एक जर्नल कंक्लूजन क्या करते हैं, जनरल कंक्लूजन यहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं, ठीक। उसमें क्या था, Deductive Reasoning में जनरल कंक्लूजन क्या करता है, उसकी हेल्प से हम स्पेसिफिक केस को प्रूव कर रहे थे। बेटा इसमें बिल्कुल उल्टा हो गया। अब हम क्या करेंगे, कुछ स्पेसिफिक केसेस की, ठीक है, स्टडी करेंगे और वहां से हम एक जनरल कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे, ठीक। जैसे कि जैसे कि यहाँ पे मैंने क्या किया, एक स्टूडेंट्स का बेटा मैंने सेट लिया, ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स लिए, उनकी मैंने स्टडी करी, उनको मैंने देखा, उनको मैंने ऑब्जर्व किया। मैंने देखा भैया Ram, Mohan and Sohan loves reading, उनको किताबें पढ़ना बहुत ही पसंद है, ठीक।
ऑल आर इंटेलिजेंट स्टूडेंट, सभी के सभी बहुत ही होनहार छात्र हैं, ठीक। तो वहां से मैंने एक जर्नल कंक्लूजन ड्रॉ किया कि भैया इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स लव्स रीडिंग, जो बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं उनको किताबें पढ़ना पसंद है। तो क्या हुआ, सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस की स्टडी करी और वहां से क्या किया बेटा, एक जर्नल कंक्लूजन हमने ड्रॉ कर लिया। क्लियर? हाँ जी सर। एक एग्जांपल बेटा एक और देख लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्या सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस देखे, हमने देखा कि भाई the chair in the living room is red, ठीक, the chair in the dining room is red, the chair in the bedroom is red, ठीक है। तो वहां से हमने क्या किया, एक जर्नल कंक्लूजन ड्रॉ कर लिया, all the chairs in the house are red. Clear हुआ? उस घर में इसका मतलब जितनी भी चेयर्स हैं सभी रेड हैं। तो हमने क्या किया बेटा, सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस की स्टडी करी और वहां से बेटा एक जर्नल कंक्लूजन अपना हमने वहां से एक ड्रॉ करके यहाँ पे लिख दिया, ठीक। अब क्या है बेटा, Deductive Reasoning तो क्या अपने आप में बड़ा बेटा कंक्रीट है, बड़ा सॉलिड है, ठीक है ना, क्योंकि वहां पे वेल एस्टेब्लिश फैक्ट है ऑलरेडी हमारे पास, ठीक। तो उनको यूज करके हमने स्पेसिफिक केस के ऊपर अप्लाई किया। लेकिन जो बेटा Inductive Reasoning है, Inductive Reasoning है, इसको आपको ध्यान रखना है। और इस Inductive Reasoning से अभी आप देखोगे कि किस तरीके से हमारा mathematical induction बना और हम किस तरीके से यही चीजें हम अपनी mathematical induction में भी अप्लाई करते हैं। लेकिन बेटा इसको अप्लाई करने से पहले हमें बड़ा ध्यान देना होता है, ठीक है, क्योंकि ये इतना कंक्रीट, इतना सॉलिड नहीं है। अगर आप इसको देखो तो ये मतलब बहुत सी जगह पे आके बेटा फेल भी हो जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ, ऐसे Inductive Reasoning की बात करूँ, छोटा सा ऐसी एक जोक है इसके ऊपर, ठीक, वो हम थोड़ा सा बता मैं बताता हूँ, आप देखना, ठीक, कि वहां पे Inductive Reasoning हमारा फेल हुआ कि पास हुआ, ठीक। ठीक है सर, बिल्कुल मजेदार केस है बेटा, मजेदार केस है एकदम, ठीक। अब मैंने आपसे बोला कि ठीक, कि मान लो एक ऐसा व्यक्ति, अब मैंने सेट ऑफ स्पेसिफिक मतलब यहाँ पे क्या हुआ, कुछ लोगों की स्टडी करी, ठीक, और वहां से मैं जनरल कंक्लूजन ड्रॉ करने वाला हूं, ठीक। अब मैंने कहा भाई जिसके सर पे एक भी बाल नहीं उसे बेटा क्या बोलोगे? बिल्कुल सही बेटा, उसको क्या बोलोगे? गंजा बोलोगे, ठीक है जी। मैंने यहाँ पे स्टडी करी कि जिसके सर पे एक भी बाल नहीं बेटा वो क्या हुआ? गंजा हुआ, ठीक। और जिसके सर पे एक बाल है, सिर्फ एक बाल है, तो बेटा उसको भी क्या बोलोगे? सर उसको भी हम गंजा ही बोलेंगे, ठीक है जी। जिसके सर पे बेटा दो बाल है, एक बाल वाले को भी आपने क्या बोला? गंजा बोला, ठीक है। दो बाल वाले को दो बाल, अब मैंने कहा बेटा जिसके सर पे दो बाल हैं उसको क्या बोलोगे? सर वो भी तो गंजा ही हुआ, जिसके सर पे सिर्फ दो बाल हैं उसको भी तो हम गंजा ही बोलेंगे, ठीक है जी। अब बेटा चलो ठीक है, अब मैंने कहा भैया जिसके सर पे तीन बाल हैं सर तीन बाल वाला भी तो गंजा ही हुआ। अच्छा बेटा ठीक है, तीन बाल वाला भी गंजा हुआ, ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब चार, जिसके सर पे चार है सर वो भी गंजा हुआ। इसका मतलब क्या हुआ, मैंने बेटा यहाँ पे स्टडी कर ली कि भाई जिसके सर पे पांच बाल हैं, सिर्फ और सिर्फ पांच बाल, इसका मतलब वो भी गंजा हुआ। तो मैंने कुछ सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस बेटा स्टडी कर ली। इस तरीके से चलता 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 बेटा क्या होगा, मैं एन तक पहुंच जाऊंगा। हाँ एन तक पहुंच जाऊंगा, ठीक। और बेटा यहाँ पे जब मैंने स्टार्टिंग में कुछ सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस की स्टडी करी तो इन सबको बेटा मैंने क्या बोला, मैंने बेटा गंजा बोला, ठीक। और यहाँ पे जब मैं जनरल कंक्लूजन ड्रॉ करने पे आ गया तो यहाँ पे भी मैं क्या बोलूंगा बेटा, ये भी क्या है बेटा, गंजा। अब एन क्या हो सकता है बेटा, एन का मतलब यहाँ पे हुआ, एन का मतलब क्या बेटा, इन्फिनाइट बाल, मतलब जिस जिसका सर बेटा भरपूर बालों से भरा हुआ है उसको भी हम क्या बोल रहे हैं, उसको भी हम गंजा बोल रहे हैं, ठीक। तो क्या मतलब हुआ, Inductive Reasoning बेटा इस केस में तो फेल हो गई। समझ रहे हो ना, सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस मतलब हमने स्टडी करी और जनरल कंक्लूजन ड्रॉ कर दिया और जनरल कंक्लूजन हमारा यहाँ पे गलत हो गया। तो बेटा मजाक मजाक में आपने एक चीज समझी कि भाई Inductive Reasoning जो है हमें बहुत ही ध्यान से लगाना है मैथमेटिक्स में। अभी आप देखोगे कि जब Inductive Reasoning हमारी मैथमेटिक्स में लग रही है तो हम उसको एक कहते हैं ना मैथ रूपी आकार देंगे, उसके बाद हम इसको अप्लाई करेंगे, ठीक। तो बेटा Inductive Reasoning एक बार आप थोड़ा नोट कर सकते हो अगर आपको करना है, उसके बाद हम थोड़ा आगे चलते हैं। बेटा अब हम क्या करेंगे, हमने जो Inductive Reasoning समझी, ठीक है, उस उस Inductive Reasoning को बेटा अब हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे इन डोमिनोज के ऊपर, ठीक। तो बेटा ये डोमिनोज क्या है बेटा, ये खाने वाले डोमिनोज नहीं है, क्या होती है ये गेम होती है, ये एक टाइल जैसे दिखते हैं, ठीक। इन डोमिनोज को मैंने क्या किया, इन डोमिनोज को मैंने क्या किया, इनको इक्वल डिस्टेंस पे मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया, ठीक है, इक्वल डिस्टेंस पे मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया। कुछ इस प्रकार से मैंने प्लेस किया कि अगर फर्स्ट डोमिनोज गिरेगा तो क्या होगा बेटा, सेकंड भी गिरेगा, सेकंड गिरेगा तो बेटा थर्ड भी गिरेगा, ठीक है जी। अब मैंने आपको कहा कि बेटा आप मुझे, ठीक है, इसके ऊपर Inductive Reasoning लगा के एक जनरल कंक्लूजन ड्रॉ करके दो। आपने कहा सर बड़ा सिंपल काम है, ये तो हम कर देंगे। आपने कहा कि सर एक काम करते हैं, स्टार्टिंग के चार डोमिनोज की हम स्टडी कर लेते हैं। अब क्या करते हैं बेटा, Inductive Reasoning में करते हैं, सेट ऑफ स्पेसिफिक केसेस की स्टडी करते हैं, उसके बेसिस पे एक जनरल कंक्लूजन हम ड्रॉ करते हैं, ठीक। तो आपने क्या करा कि भैया स्टार्टिंग के चार डोमिनोज की स्टडी करी, आपने कहा कि सर पहला गिरा, ठीक है, तो दूसरा गिरेगा, चेक कर लेंगे। अगर दूसरा गिरा तो तीसरे वाला चेक कर लेंगे गिर रहा है कि नहीं गिर रहा, तीसरा भी गिरा तो चौथे वाले को चेक कर लेंगे चौथा गिर रहा है कि नहीं गिर रहा, ठीक है। अगर स्टार्टिंग के चार गिर जाते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आगे आने वाले जितने भी डोमिनोज होंगे वो सब के सब क्या होंगे बेटा, सब गिर जाएंगे। तो आपने क्या किया, इन चार की स्टडी के बेसिस पे आपने मुझे बताया कि सर स्टार्टिंग के अगर चार गिरे तो आगे आने वाले सभी डोमिनोज गिरेंगे, ठीक है। ये आपने मुझे स्टडी करके दिखाया, एक बार आपने मुझे विजुलाइज भी करवाया कि सर एक बार हिट करके देख लो, हिट करके हमने देखा तो इस तरीके से बेटा सारे डोमिनोज गिरते चले गए।
ठीक, यहाँ पे क्या हुआ, हमने एक inductive reasoning लगाई। अब मैंने कहा कि ठीक है बेटा एक काम करता हूं, मैं भी इसको एक बार चेक करता हूं, आपने जो जनरल कंक्लूजन मुझे दिया वो बिल्कुल कंक्रीट सॉलिड और ठीक है कि नहीं है। तो आपने कहा सर बिल्कुल चेक कर लो। ठीक है जी, हमने डोमिनोज वापस खड़े किए। अब मैंने देखा बेटा आपका ध्यान जैसे इधर उधर गया, मैंने क्या किया, इसमें से एक फिफ्थ नंबर का डोमिनोज बेटा मैंने यहां से क्या किया, उड़ा दिया। ठीक, उसके बाद मैंने फटाफट क्या किया, इस पे बेटा मैंने हिट किया। जैसे ही मैंने इस पे हिट किया, मैंने कहा बेटा देखो सिर्फ और सिर्फ चार ही डोमिनोज गिरे। आपने कहा था चार गिरेंगे तो सारे गिर जाएंगे, लेकिन बेटा यहाँ पे देखो चार गिर गए बट आगे आने वाले सारे डोमिनोज नहीं गिरे। अब आप कहोगे सर आपने तो हमारे साथ चीटिंग करी, आपने बीच में से एक डोमिनोज उड़ा दिया, अगर वो डोमिनोज रहता यहाँ पे तो सब के सब डोमिनोज गिरते, हमारी तो जनरल ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक थी। तो बेटा मैं आपको यही समझाना चाहता हूं कि मैथमेटिक्स में सिर्फ और सिर्फ कुछ नंबर्स की कुछ नंबर्स की स्टडी करके उस पूरी सीरीज का हम कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर सकते। हो सकता है बीच में कुछ झोल मोल हो। बेटा यही आपको देखना है, inductive reasoning को मैथमेटिक्स में लगाने से पहले हमें यही चीजें देखनी है। आप फिर भी सेटिस्फाई नहीं हो रहे, सर आपकी बातें हमें समझ में नहीं आ रही, हमें इतना समझ में आया कि आपने भैया बीच में से डोमिनोज उड़ाया, इसलिए जो हमारी जनरल ऑब्जर्वेशन थी वो हमारी गलत हो। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। अब आपकी जिद कि नहीं सर एक काम करो, दोबारा से डोमिनोज को खड़े करो और दोबारा से आप देखो हिट करो, सबके सब गिरेंगे। ठीक है बेटा, आप जिद कर रहे हो तो जिद पूरी करनी पड़ेगी। मैंने कहा चलो ठीक है बेटा, दोबारा डोमिनोज मैंने सारे यहाँ पे खड़े कर दिए। समझना इस बात को बेटा, समझना, धीरे धीरे आपको कंसेप्ट समझ में आएगा। इस बार मैंने क्या किया, जो मेरा फिफ्थ नंबर का डोमिनोज था बेटा, मैंने एल्फी से इसको चिपका दिया। अब आपकी जिद तो पूरी करनी है, बट मैंने क्या किया, एल्फी से इसको चिपका दिया। मैंने कहा ठीक है बेटा हिट करके देख लेते हैं। अब आपने कहा सर हिट करके देख लो, ठीक है जी। मैंने यहाँ से फिर क्या किया, मैंने इस तरीके से हिट किया। मैंने कहा जी देखो, ओहो सिर्फ चार गिरे, आपने तो कहा था बेटा चार गिरेंगे तो सबके सब गिर जाएंगे, यहां तो गिरे ही नहीं। आप भी शॉक्ड कि सर ऐसे कैसे, अगर ये चार गिरे तो ये भी तो गिरना चाहिए था, ये कैसे खड़ा रह गया। अब आपको समझ में नहीं आया कि भाई मैंने क्या किया, नीचे एल्फी से इसको जोड़ दिया। तो मैं आपको ये समझाना चाहता हूं बेटा कि आप ये देख सकते हो, ये सिर्फ यहाँ पे डोमिनोज की बात हो रही है और यहाँ पे भी क्या हो रही है, जो हम यहाँ पे अपना इंडक्शन लगा रहे हैं, ठीक है ना, inductive reasoning लगा रहे हैं, यहाँ पे क्या हो रही है बेटा, कुछ कुछ केसेस में आके यहाँ पे फेल हो रही है। मतलब कहीं भी बीच में छोटा मोटा भी झोल मोल हो गया तो हमारी जनरल ऑब्जर्वेशन क्या होगी बेटा, गलत हो जाएगी। ठीक, सर अभी भी हमें समझ में नहीं आ रहा, आप हमें डोमिनोज का एग्जांपल देके क्यों बता रहे हो और क्या समझाना चाहते हो? बेटा एक सेकंड थोड़ा और वेट करो, पेशेंस रखो, आपको समझ में आएगा कि भैया जो inductive reasoning है मैथमेटिक्स में इस तरीके से हम ब्लाइंडली आंखें बंद करके नहीं लगा सकते। ठीक, अब आपको समझाता हूं। अब हमारे पास बेटा यहाँ पे क्या आ गई, हमारे पास यहाँ पे एक ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट आ गई। अब मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या है अब आपको समझ में आएगा मैं आपसे क्या बोलना चाहता हूँ। मैथमेटिकल स्टेटमेंट ये है कि भैया n square minus n plus forty one equal to prime number, ठीक है, वेयर n क्या है, n belongs to natural number. अब किसी व्यक्ति ने हमें कहा भैया ये एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, मैंने ये बनाई है, आप यहाँ पे n क्या है बेटा, नेचुरल नंबर, कह रहा है आप यहाँ पे n की जगह पे कोई भी नेचुरल नंबर रखते चले जाओ, आपको हमेशा प्राइम नंबर मिलेगा, उसका ये दावा है। ठीक है, हमने कहा चलो ठीक है। अब मैं आपसे कहता हूं कि भैया उस बंदे ने ये आपको क्या किया, यहाँ पे एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट दे दी। अब मैं आपको क्या कह रहा हूँ, अब मैं आपको कह रहा हूँ भैया इस स्टेटमेंट की वैलिडिटी को चेक करो। इंडक्टिव मेथड जो हमने समझा यहाँ पे, ठीक है ना, inductive reasoning जो हमने समझी है वो यहाँ पे अप्लाई करके एक बार चेक करो। आपने कहा सर ठीक है, एक काम करते हैं, कुछ हम यहाँ पे सेट ऑफ स्पेसिफिक नंबर की स्टडी कर लेते हैं, उसके बेसिस पे क्या सर चेक कर लेंगे जो ये हमारे पास स्टेटमेंट है वो वैलिड है कि नहीं है। ठीक है जी, अभी तक तो यही समझा, हाँ सर बिल्कुल यही समझा। तो सबसे पहले एक काम करो, उसको लेट कर लो, लेट करो पी एन, ये एक स्टेटमेंट को मैं लेट कर लिया। सर पी एन क्यों लिया? बेटा लेट कर रहे हैं ना, कुछ भी कर लो, कुछ भी लेट कर लो। हमने यहाँ पे पी एन ले लिया, ठीक, यहाँ पे मैंने लेट कर लिया, क्या है बेटा, n square minus n plus forty one equal to बेटा क्या आएगा, इक्वल टू क्या आएगा, प्राइम नंबर आएगा, ठीक है ना, प्राइम नंबर हमारे पास यहाँ पे आएगा, मैंने लेट कर लिया। अब क्या बेटा, एन क्या है, n belongs to natural number, पहला नेचुरल नंबर क्या होता है, वन होता है। अब बेटा एक काम करते हैं, वन रख के देखते हैं क्या जो ये बोल रहा है कि भैया हमारा प्राइम नंबर आएगा वो आ रहा है कि नहीं आ रहा। सर बिल्कुल रख के देखो, यहाँ पे वन रख के देखो, बिल्कुल भैया यहाँ पे रखा हमने one square minus one plus forty one equal to बेटा मेरे पास क्या आया, वन से वन कट गया, क्या आ गया बेटा, फोर्टी वन आ गया। जी सर फोर्टी वन आ गया। तो बेटा फोर्टी वन क्या मेरा प्राइम नंबर है? हाँ जी बिल्कुल ये मेरा प्राइम नंबर है, ठीक। अब मैंने क्या किया बेटा, वैसे क्या किया, यहाँ पे मैंने टू रख के देखा, ठीक है ना, two square minus two plus forty one, तो बेटा इसको देखो करोगे तो क्या आएगा, फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो ये भी क्या बेटा प्राइम नंबर है? हाँ सर फोर्टी थ्री भी प्राइम नंबर है। अब वैसे एक काम करो, यहाँ पे भैया हमने कहा एक काम करते हैं थ्री भी रख के देख लेते हैं, क्या पता चला थ्री पे ये फेल हो रहा हो, ठीक है भैया चेक करके देख लो।
तो क्या आ गया बेटा, थ्री थ्री जे नाइन और यहाँ पे सिक्स फोर्टी सेवन आ गया, ठीक है जी फोर्टी सेवन आ गया। तो फोर्टी सेवन भी बेटा क्या है, फोर्टी सेवन भी प्राइम नंबर है। जी सर फोर्टी सेवन भी प्राइम नंबर है। अब आपने कहा सर एक काम करते हैं चार पे भी चेक कर लेते हैं, हो सकता है कहीं चार पे ये फेल ना हो रहा हो। ठीक है बेटा चार पे भी चेक कर लेते हैं। तो चार पे बेटा क्या आया, यहाँ पे four square minus four plus forty one, ठीक है। तो क्या आ गया बेटा, फोर फोर जा सिक्सटीन, बारह, और बेटा इकतालीस में बारह ऐड करो कितना आ गया, फिफ्टी थ्री, ठीक। तो हमारे पास फिफ्टी थ्री आ गया। फिफ्टी थ्री भी क्या है, प्राइम नंबर है। हाँ भाई फिफ्टी थ्री भी प्राइम नंबर है। सर ऐसा लग रहा है कि जो ये स्टेटमेंट है, हमने क्या किया यहाँ पे सेट ऑफ स्पेसिफिक नंबर्स पे, ठीक है ना, तो क्या किया बेटा यहाँ पे हमने स्टडी कर ली, स्टडी करी और क्या मिला, जो ये रिजल्ट बता रहा है कि प्राइम नंबर के इक्वल आएगा, और हमारे यहाँ पे सारे के सारे प्राइम नंबर आ रहे हैं। एक काम करते हैं बेटा दस पे भी एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है सर एक बार दस पे भी चेक कर लो, फिर थोड़ी और संतुष्टि हो जाएगी। ठीक है जी दस पे भी चेक कर लेते हैं क्या आ रहा है। तो हमने यहाँ पे दस पे चेक किया तो आया भाई ten square minus ten plus forty one. तो बेटा यहाँ पे क्या आ जाएगा, नाइन्टी प्लस फोर्टी वन। तो बेटा क्या क्या आ गया यहाँ पे आपका आ गया एक सौ इकतीस आ गया, ठीक। अब मुझे बताओ वन थर्टी वन भी क्या है, सर वन थर्टी वन भी प्राइम नंबर है। अब आप करोगे सर मजा आ गया, हमने यहाँ पे हमने यहाँ पे inductive reasoning अप्लाई करी, inductive reasoning अप्लाई करी, set of specific cases, set of specific cases की हमने स्टडी करी और हमने वहां से देखा कि भाई जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट दी गई है ये बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है। बेटा मैंने आपको क्या समझाया अभी, मैंने डोमिनोज को एग्जांपल क्यों दिए मैंने आपको कि बेटा कुछ इस प्रकार के कुछ नंबर की स्टडी करके, कुछ नंबर स्पेस की स्टडी करके आप बेटा एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट आप इस तरीके से ड्रॉ करके मुझे नहीं बता सकते कि भैया वो गलत है कि ठीक है। क्यों सर? यहाँ पे जब रिजल्ट हमारे वही आ रहे हैं जो ये स्टेटमेंट बोल रही है, तो क्या दिक्कत है बेटा। अभी आपने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इसको दस तक चेक किया है, हो सकता है किसी किसी एक नंबर पे ये स्टेटमेंट वैलिड ना हो। सर अब वो कैसे चेक करें? जैसे कि फॉर एग्जांपल अब मैंने आपको कहा एक काम करो, इसको 41 पे चेक करो। ठीक है जी सर 41 पे भी चेक करके देख लेते हैं। आपने क्या किया, मैंने कहा भाई 41 पे चेक करते हैं। ठीक है जी 41 पे चेक कर लेते हैं एक बार। तो क्या किया बेटा, हमने इसको 41 पे चेक किया, ठीक 41 पे इसको हमने बेटा चेक किया यहाँ पे, तो हमारे पास क्या रिजल्ट आया। ठीक है जी 41 का स्क्वायर माइनस forty plus forty one, ठीक है बेटा 41 से 41 कटा, हमारे पास क्या बचा, 41 का स्क्वायर आ गया बेटा। 41 का स्क्वायर, समझो इस बात को, 41 का स्क्वायर का मतलब हुआ जो ये नंबर आएगा क्या बेटा ये 41 से क्लियरली डिविजिबल है। 41 का बेटा अगर आप यहाँ पे स्क्वायर निकालते हो, ठीक है, तो हमारे पास क्या आएगा यहाँ पे, ठीक है, कितना आ गया बेटा, वन सिक्स एट वन आ गया, वन सिक्स एट वन आ गया यहाँ पे। तो हमें क्लियरली दिख रहा है कि वन सिक्स एट वन हमारा फोर्टी वन से क्या होगा बेटा, डिविजिबल है, फोर्टी वन से डिविजिबल है। ये तो प्राइम नंबर नहीं है बेटा, ये prime number number not a not a prime number, clear. तो बेटा यहां से यहां से हम एक चीज समझ सकते हैं कि कुछ सेट ऑफ स्पेसिफिक नंबर्स पे, ठीक है, इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट की स्टडी करके, ठीक है, इसकी वैलिडिटी हम चेक नहीं कर सकते कि भैया ये वैलिड है कि नहीं है। इतना तो हमें समझ में आ गया। अब आप मुझे बोलोगे कि सर एक काम करते हैं ना, एक काम करते हैं, हम एक काम करते हैं, इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट को ना वन लाख नंबर तक चेक कर लेते हैं, वन लाख तक चेक कर लेते हैं। अब बेटा मैं आपसे कहूंगा कि बेटा वन लाख तक आपने चेक कर लिया, हो सकता है, हो सकता है कि वन लाख के बाद जस्ट जो नंबर आएगा, ठीक है, जस्ट जो नंबर आएगा वहां पे वो मैथमेटिकल, ये वाली मैथमेटिकल स्टेटमेंट फेल हो जाए। अच्छा सर एक काम करते हैं सर, दस करोड़ तक चेक कर लेते हैं, दस करोड़ तक। तो बेटा मेरा क्वेश्चन स्टिल सेम यही रहेगा कि हो सकता है कि दस करोड़ के बाद बेटा जोन सा जस्ट दस करोड़ के बाद जोन सा जस्ट नंबर आएगा, हो सकता है बेटा वहां पे ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट फेल हो जाए। अब आप कहोगे सर एक काम करते हैं सौ करोड़ तक, मैं कह रहा हूं बेटा सौ करोड़ तक कर लो, खरब अरब नील पदम शंख जहां तक आपका मन करे वहां तक बेटा आप कर लो। मेरा क्वेश्चन स्टिल सेम रहेगा कि हो सकता है जस्ट उसके बाद वाले नंबर्स पे ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट हमारी क्या हो बेटा, फेल हो जाए। तो सर अब हम ये कैसे चेक करें? अब हमारे पास समस्या ये है कि हमारे पास क्या हुआ बेटा, ये एक जर्नल ऑब्जर्वेशन हमारे पास आ गई, अब हमें इसकी वैलिडिटी चेक करनी है। अब हम इसकी कैसे चेक करें? और यहाँ पे क्या है, हम यहाँ पे एक तरीके से इंडक्शन लगाना चाहते हैं। अब मैथमेटिशियन बेटा यहाँ पे क्या हुआ, फेल होने लग गए। उन्होंने सोचा भैया मैथमेटिक्स में इंडक्शन हमें लगाना है, बट हम कैसे लगाएं? उन्होंने दिमाग लगाना स्टार्ट किया। उन्होंने बेटा जो हमने ये इंडक्टिव थ्योरी पढ़ी, यहां से बेटा क्या किया उन्होंने, एक मेथड, एक मैथमेटिकल तरीका, एक अप्रोच ढूंढी जहां से हम इस टाइप की जो स्टेटमेंट्स हमें दी गई हैं इसकी हम वैलिडिटी कि भैया ये ठीक है कि नहीं है, हम इन्फिनिटी तक बेटा, इन्फिनिटी तक हम क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। क्या बात करते हो सर? बिल्कुल बेटा, बिल्कुल सही बोल रहा हूं मैं कि आप इन्फिनिटी तक चेक कर सकते हो कि भैया ये स्टेटमेंट हमारी वैलिड है कि नहीं है, ठीक। तो बेटा इसको नोट करो, फिर आगे मैं आपको बताता हूं किस तरीके से हम इसको चेक करेंगे, ठीक।
बेटा यहाँ पे हम अभी एक और सीरीज देखते हैं, ठीक है, एक और यहाँ पे सीरीज हम देखते हैं कि भाई यहाँ पे क्या दे रखा है, वन प्लस टू प्लस थ्री, ठीक है ना। ये हमारे नेचुरल नंबर का अगर हम सम करें तो बेटा हमारे पास क्या आता है, n n plus one divided by two. अब आप कहोगे सर ये तो हम टेंथ से ही पढ़ते आ रहे हैं और ये तो हमें पता है, ठीक है। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि भाई आपने कभी इसको चेक किया, इसकी वैलिडिटी चेक करी? सर ये तो बिल्कुल वैलिड है, हमें तो बचपन से ही पता है। तो बेटा आपको ऐसा बताया गया है, बट आपने कभी इसको इन्फिनिटी तक चेक किया, कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं आ रही? सर नहीं, हमने तो इन्फिनिटी तक कभी चेक नहीं किया। तो बेटा आज हम इसको चेक करेंगे, ठीक। पहले मैं आपको बोलता हूं कि भैया आप चेक करके बताओ इसको कैसे करोगे चेक, इसको बेटा कैसे चेक करोगे, जितनी अभी तक मैंने आपको नॉलेज दी है। तो सर अभी तक तो आपने बताया कि inductive reasoning कैसे लगाएंगे, ठीक है, inductive reasoning कैसे लगाएंगे, उसके अकॉर्डिंग तो हमें सेट ऑफ स्पेसिफिक नंबर लेने पड़ेंगे, उसके बेसिस पे हमें चेक करना पड़ेगा। तो आप कैसे करोगे, अभी आप कैसे करोगे? सबसे पहले करना बेटा लेट, क्या करोगे, सबसे पहले लेट कर लिया भाई पी एन क्या हो गया बेटा one plus two plus three, ठीक है ना, ये आ गया हमारे पास plus n is equal to n n plus one divided by two. ये तो क्या हुआ बेटा लेट कर लिया। अगर आप यहाँ पे अब पुट करो बेटा वन, अब इस वन का मतलब क्या हुआ, इस वन का मतलब क्या हुआ कि जो हमें ये सीरीज दी गई है बेटा इसकी फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म का सम, मतलब फर्स्ट टर्म तो बेटा फर्स्ट वन ही है, इसको मैंने यहाँ पे वन रख दिया, ठीक है बेटा। अब ये क्या करो, यहाँ पे रख के देखो कि भैया सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं हो रही। One plus one divided by two, तो क्या आ गया बेटा one is equal to one आ गया, L H S equal to R H S आ गया, ठीक है जी। अभी तक तो सिर्फ आपको इतना ही पता है, हाँ सर इतना ही आपने बताया, और ज्यादा से ज्यादा बेटा आप क्या कर लोगे, आप टू पे चेक कर लोगे, ठीक है जी, टू पे चेक कर लेते हैं। अगर आप टू पे चेक करोगे तो क्या आएगा बेटा, ये ये दो डिजिट उठा लो, ठीक है, इन दोनों का सम, ठीक है, तो क्या आना चाहिए भैया, ये कह रहा भैया नेचुरल नंबर्स में आप उठा लो टू डिजिट, टू एन माना हुआ है मैंने, यहाँ पे बेटा पुट करो तो क्या आया two, two plus one divided by two क्या है बेटा थ्री is equal to three आ गया। तो यहाँ पे क्या आ गया L H S equal to बेटा आर एच एस आ गया। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लोगे, ऐसे कर करके बेटा थ्री पे चेक कर लोगे, फोर पे चेक कर लोगे, फाइव पे चेक कर लोगे, करते चले जाओगे। मुझे बताओ इन्फिनिटी तक चेक कर लोगे? नहीं सर, पॉसिबल नहीं है। तो बस बेटा अब हमें यही सीखना है कि अगर इस टाइप की सीरीज है और हमें इन्फिनिटी तक चेक करना है तो हम इसको कैसे करेंगे। देखो बेटा अभी मैं आपको इसको बताता हूं कि किस तरीके से इस inductive reasoning को हमने मैथ्स में बेटा कितने ब्यूटीफुल तरीके से इसको अप्लाई किया, ठीक, और उसका हमने नाम दिया mathematical induction, ठीक। अब बेटा हम देखते हैं यहाँ पे mathematical induction.
तो इसके क्या है, अगर आप देखोगे तो बेटा mathematical induction के यहाँ पे हमें तीन स्टेप दिए गए। इन्होंने कहा भैया ये तीन स्टेप अप्लाई करो, इन्फिनिटी तक आप स्टेटमेंट को भैया चेक कर सकते हो, मैथमेटिकल स्टेटमेंट को, कि वो वैलिड है कि नहीं है, ठीक है। तो ये तीन स्टेप, और बिल्कुल बेटा कंक्रीट एकदम सॉलिड तरीका है ये चेक करने का, ठीक। तो हमने क्या किया, जो हमारी inductive reasoning थी उसको हमने बेटा मैथ रूपी आकार दे दिया, ठीक है ना। उसको हम अब सटीकता से पूरे कॉन्फिडेंस से उसको हम क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब इन्होंने क्या स्टेप दिए, बड़े ध्यान से देखो। यहाँ पे हमें क्या किया, एक बेस केस दिया। बेस केस क्या था, अभी मैं पीएन स्टेटमेंट लेट कर रहा था, हाँ जी। तो ये कह रहे हैं भैया जो आपने पीएन स्टेटमेंट लेट करी है वो चेक कर लो, पहले वो चेक कर लो कि भैया वो ट्रू है कि नहीं, n is equal to one पे। क्या करो, n is equal to one पे, ठीक। सबसे पहले आप ये काम करो, ठीक है जी। सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में आप एक काम करो, ये क्या बेटा इंडक्टिव हाइपोथेसिस। अब ये कह रहा है भाई सेकंड स्टेप में आप एज्यूम कर लो P N is true for n is equal to k। अब ये कह रहा है बेटा हमें ये एज्यूम करने के लिए कह रहा है कि भैया कोई के नंबर है, मान लो उस पे ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, ऐसा मान लो। अब इस चीज को समझो बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट है इसको समझना। अब मैंने आपसे क्या क्वेश्चन रेस किया था, मैंने आपसे क्वेश्चन रे, ये रेस किया था कि अगर आपने एक लाख तक यहाँ पे मान लो चेक कर लिया उस सीरीज को, मेरा क्वेश्चन क्या रहेगा कि हो सकता है जस्ट उसके बाद जो नंबर आना है, हो सकता है वहां पे मैथमेटिकल स्टेटमेंट फेल हो जाए। तो बेटा ये के क्या है, ये के क्या है समझो, इस के को समझने की कोशिश करो। ये के बेटा वो है जो मैंने आपको कहा एक लाख तक अगर आपने चेक कर लिया, ठीक है, तो उसके बाद के नंबर हो सकता है वहां पे वो वैलिड ना हो, ठीक है। तो ये बेटा के क्या है, एक लाख तक जिस नंबर की आप बात कर रहे हो कि आपने भैया यहां तक चेक कर लिया। अब आपने कहा सर सौ करोड़ तक हम चेक कर लें, मेरा क्वेश्चन वही था कि भाई सौ करोड़ के बाद वाला नंबर हो सकता है वहां पे वो स्टेटमेंट वैलिड ना हो। तो जो सौ करोड़ की हम बात कर रहे हैं तो बेटा के क्या है, ये सौ करोड़ है, एक हजार करोड़, एक लाख करोड़, जो मर्जी बोल लो, जिस नंबर की आप बात कर रहे हो बेटा क्या है कि वही नंबर है, उस नंबर को ये रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये कह रहा है भैया उस नंबर तक, ठीक है, आप खुद कह रहे हो कि आपने चेक कर लिया, तो कह रहा है उस पर आप मान लो कि भैया ट्रू है, रिजल्ट ट्रू आ रहा है। हमारा मेन डाउट कहाँ था, सबसे पहले बताओ मेन डाउट कहाँ था। मेन डाउट यही था हमारा कि उसके बाद जो डिजिट आएगी हो सकता है वहां पे वो फेल हो जाए। अब बेटा के टेन भी हो सकता है। अब क्या हुआ, अगर ये के टेन हुआ तो इलेवन तक भी भाई चेक हो गया। अब बड़े ध्यान से समझो, पहले थर्ड स्टेप में आपको बताता हूँ फिर और समझ में आएगा। थर्ड स्टेप क्या बेटा, इंडक्टिव स्टेप है। इसमें कह रहा है कि भैया prove that P N is true for N is equal to K plus one. अब वो कह रहा है कि भैया यहाँ तक की तो बात हो गई, यहाँ तक तो हमने एज्यूम कर लिया कि ट्रू है के तक। अब के 10 होगा, 5 लाख होगा, 5 करोड़ होगा, कितना भी हो सकता है। उसके बाद का जो आपको डाउट था के प्लस वन, अब इस के प्लस वन पे मैथमेटिकल स्टेटमेंट को चेक कर लो। के प्लस वन पे मैथमेटिकल स्टेटमेंट को क्या करो, चेक कर लो। अगर वो के प्लस वन पे ट्रू हुआ, इट मींस हमने इस जो मैथमेटिकल हमारे पास स्टेटमेंट आई उसको हमने क्या किया बेटा, इन्फिनिटी तक चेक कर लिया। इन्फिनिटी तक, सर इन्फिनिटी तक चेक कर लिया। मैंने आपको क्या कहा बेटा, के कुछ भी हो सकता है, जो आप बोलो बेटा वही के है, ठीक है। और उसके बाद वाली टर्म, उसके बाद वाली टर्म की जब बात हो रही है तो उसके बाद वाली टर्म क्या बेटा, वो हमने यहाँ पे चेक कर ली। अब आप बोलो भैया 1 अरब 500 अरब, बेटा के क्या हो गया, 500 अरब हो गया। उसके बाद वाली टर्म पे हो सकता है फेल हो जाए, तो बेटा उस वाली टर्म पे के प्लस वन पे हमने चेक कर लिया। तो जो भी आप बोल रहे हो उसके बाद वाली टर्म बेटा हमने चेक कर ली, अगर उस पे भी ट्रू आ रहा है इट मींस बेटा ये इंफिनिटी तक हमने पूरा चेक कर लिया, क्योंकि के कुछ भी हो सकता है। क्लियर हो रहा है सर? थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है, अच्छे से समझ में नहीं आ रहा बेटा। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो बेटा आपको यहाँ पे क्लियर होगा, ठीक। तो पहले बेटा जो ये तीन स्टेप है ना, आप ये नोट कर लो, ठीक है, फिर मैं आपको बताता हूँ वो कैसे करेंगे हम। अब हम क्या करेंगे बेटा, इस वाली सीरीज को ना अब हम इन्फिनिटी तक प्रूव करके दिखाएंगे आपको mathematical induction से, ठीक। तो सबसे पहले बेटा हमें क्या करना है, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बेटा हमें क्या करना है जल्दी बताओ। सबसे पहले सर इस स्टेटमेंट को, इस स्टेटमेंट को पहले तो आप लेट कर लो। वेरी गुड बेटा, लेट क्या करेंगे, पी एन बेटा इसको हम लेट करेंगे, ठीक है। तो क्या किया, one plus two plus three, ठीक है ना, ये मैंने इसको लेट किया। हमारे पास क्या है बेटा, plus N is equal to N N plus one divided by two, ये हमने लेट किया। तो स्टेप वन, फटाफट बेटा स्टेप लगाते चले जाओ आप। सबसे पहला स्टेप क्या था जल्दी बताओ बेटा, फर्स्ट स्टेप क्या था यहाँ पे मैंने आपको बताया था, साथ साथ हम स्टेप भी एक बार देखते चलेंगे, ठीक, जिससे कि आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले करना है, प्रूव करना है P N is true for N is equal to one, ठीक है, ठीक है जी। सबसे पहले हम यही करते हैं, पी एन प्रूव, प्रूव करो बेटा। अच्छा क्या होगा, प्रूव पी एन इज क्या बेटा ट्रू फॉर क्या होगा, n is equal to one, ठीक है ना। सबसे पहले बेटा हमारा काम यही होगा, इसको यहाँ पे प्रूव करने का। तो क्या करेंगे यहाँ पे बेटा, यहाँ पे क्या करो, n की जगह पे बेटा वन रख दो, यही हमें चेक करना है, ठीक है जी। और हमारी फर्स्ट टर्म क्या बेटा वन है, ठीक है, और ये n क्या बेटा यहाँ पे पुट कर दो, क्या है one plus one divided by two, ठीक है, ये तो हम देख चुके थे पहले ही, वन प्लस वन, तो क्या हुआ बेटा L H S equal to R H S हो गया, ठीक है।
तो mathematical induction के पहला स्टेप बेटा हमने यहाँ पे कर लिया कि भाई ये क्या है, हमारा ट्रू है, ठीक। अब सेकंड स्टेप पे क्या करना था, अब जल्दी बताओ बेटा सेकंड स्टेप पे क्या करना है। मैं बात करूँ यहाँ पे स्टेप सेकंड की, ठीक है ना। अब स्टेप सेकंड की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो सेकंड स्टेप बेटा एक बार यहाँ पे देखो क्या दे रखा था कि भैया एज्यूम करो P N is true for n is equal to k, assume करो, ठीक है। हम यहाँ पे एज्यूम करते हैं, एज्यूम, ठीक, एज्यूम क्या बेटा, P N is true, true for n is equal to k, ठीक। अब हमें करना क्या है, n जहां पे लिखा बेटा वहां पे क्या करो, k लिख दो। तो आपके पास क्या आएगा, p क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ गया वन प्लस टू प्लस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया बेटा k is equal to क्या आ जाएगा, k, k plus one divided by two. यहां तक कोई डाउट नहीं सर, यहां तक कोई भी डाउट नहीं, ठीक। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, थर्ड स्टेप करना है बेटा। थर्ड स्टेप, थर्ड स्टेप में क्या था, थर्ड स्टेप में बेटा हमें प्रूव करना था, ठीक है ना, k plus one पे। एक बार मैं आपको थर्ड स्टेप भी यहाँ पे बेटा दिखा देता हूँ कि थर्ड स्टेप क्या था। क्या है, prove that P N is true for n is equal to k plus one, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या था, प्रूव that, क्या करना बेटा, प्रूव that क्या P N is true for, true for n is equal to k plus one, ठीक है। अब आप क्या करोगे, जहां जहां पे बेटा n है वहां पे k plus one रख दो, ठीक है ना। तो क्या आ गया, सबसे पहले p k plus one की अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है ना। n की जगह पे बेटा हमने क्या करा, n की जगह पे हमने क्या किया, k plus one यहाँ पे रख दिया, ठीक। तो हमारे पास बेटा क्या आ जाएगा, one plus two plus three, ठीक, ठीक है जी, ये आ गया। और n की जगह बेटा क्या करा, k plus one रख दिया यहाँ पे, k plus one हमारे पास यहाँ पे बेटा आ गया। क्लियर? हाँ जी सर क्लियर। और यहाँ पे बेटा रखो क्या आ गया, k plus one क्या आ जाएगा बेटा, k plus two, ठीक है ना, k plus one equal to k plus two divided by two हमारे पास यहाँ पे आ गया। यहाँ तक कोई डाउट नहीं सर, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं। अब हमें क्या करना है, अब बेटा हम एल एच एस यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक, एल एच एस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। अब आप मुझे बताओ मेरे पास क्या आ गया, one plus two plus three, ठीक, ये मेरे पास आया। और यहाँ पे क्या आया बेटा, अब मुझे अपना एक चीज बताओ, एक चीज बताओ, k plus one, k plus one क्या बेटा एक नंबर है, इससे पहले, इससे पहले जस्ट कौन सा नंबर आएगा, k plus one से जस्ट पहले कौन सा नंबर आएगा, सर k आएगा, बिल्कुल ठीक बेटा k आएगा। तो यहाँ पे मैं k लिख सकता हूँ, हाँ सर बिल्कुल आप k लिख सकते हो, ठीक है। तो हम इसको इस प्रकार से यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ तक कोई डाउट नहीं सर, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं। अब मुझे आप एक चीज बताओ बेटा, बड़े ध्यान से देखो, जो मेरे पास यहाँ पे कुछ ये आया, इसको मैंने बेटा कुछ एज्यूम किया था कि ये ट्रू है, अगर आप देखो वन टू थ्री के मैंने इसको एज्यूम किया था बेटा ये ट्रू है, इसकी जगह पे बेटा मैं ये रख सकता हूँ ना यहाँ पे, हाँ सर बिल्कुल यहाँ पे आप ये रख सकते हो, ठीक है। इसको रख देते हैं बेटा k k plus one divided by two, यहाँ तक कोई डाउट नहीं सर, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं। अब बेटा इसको इस तरीके से करो, क्या आ गया मेरे पास के प्लस वन यहाँ पे मेरे पास आ गया, ठीक। अब एक काम करो बेटा इसको सोल्व कर लेते हैं, ठीक है जी, के स्क्वायर प्लस के यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा two k plus two divided by बेटा क्या आ गया यहाँ पे टू आ गया हमारे पास, ठीक ठीक है जी। अब एक काम करो बेटा यहाँ से के कॉमन ले लो, तो क्या आ जाएगा के प्लस वन और यहाँ से बेटा टू कॉमन ले लो, टू के प्लस वन मेरे पास यहाँ पे बेटा आ गया, ठीक। तो मेरे पास बेटा रिजल्ट क्या आ गया, मेरे पास रिजल्ट आ गया यहाँ पे k plus one k plus two divided by two, ठीक है ना। तो ये क्या है बेटा मेरा, क्या मेरा ये L H S equal to R H S आ गया, k plus one k plus two divided by two, k plus one k plus two divided by two. तो बेटा यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ L H S equal to R H S आ गया, हाँ जी sir L H S equal to यहाँ पे मेरा आर एच एस आ गया। तो मैंने ये चेक कर लिया, मैंने ये चेक कर लिया कि बेटा ये k plus one पे भी क्या रहा बेटा L H S equal to R H S आ रहा है। It means ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट जो है मेरी बिल्कुल बेटा ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है। ये हमने मैंने प्रूव कर दिया L H S equal to R H S, यहाँ पे हमारा रिजल्ट आ गया। ये हमने इन्फिनिटी तक बेटा यहाँ पे चेक कर लिया, ठीक। तो आपको करना क्या है, इस प्रकार से आपको यहाँ पे तीन स्टेप लगाने हैं, ठीक है, सभी क्वेश्चंस में, और आपको पता चल जाएगा भाई वो वैलिड है स्टेटमेंट की नहीं है। सर अभी भी ना थोड़ा थोड़ा हमें मजा नहीं आ रहा कि भाई साहब ये जो mathematical induction ने हमें रिजल्ट दिया L H S equal to R H S, हमें कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि भाई ये एक्चुअल में वैलिड है कि नहीं है। बेटा कॉन्फिडेंस आएगा। अब मैं एक काम करता हूं, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस दिलाने के लिए बेटा एक काम करते हैं छोटा सा, कि यहाँ पे मैं ना एक काम करता हूँ, जो हमने अभी सीरीज देखी ऊपर उसको मैं गलत लिख देता हूँ, गलत लिख के चेक करता हूँ क्या mathematical induction उसको पकड़ पा रहा है कि नहीं पकड़ पा रहा। ठीक है, एक बार चेक करते हैं। एक काम करता हूँ, सीरीज को मैं ऐसे लिख लेता हूँ, five plus six plus seven plus eight, मैंने इस तरीके से लिख लिया मान लो, ठीक है, चलते चले गए, ठीक है ना। क्या आ गया बेटा, n is equal to n n plus one divided by two, ठीक है, हाँ जी। अब बेटा एक काम करो, mathematical induction इस पे अप्लाई करके देखो। तो सबसे पहला स्टेप क्या था, स्टेप वन की अगर मैं बात करूं बेटा, स्टेप वन की अगर मैं यहाँ पे बेटा बात करूं तो स्टेप वन क्या था कि भैया हमें क्या करना है, n is equal to one पे चेक करना है, है ना, n is equal to one पे चेक करना है, ट्रू है कि नहीं है, ठीक है जी, चेक करते हैं। तो मेरा क्या था यहाँ पे, अगर मैं इसको लेट कर लूँ यहाँ पे पी एन, ठीक है ना, मेरे पास क्या आ गया five plus six plus seven, क्या था बेटा मैंने इसको लेट किया, ठीक, n n plus one divided by two, ठीक। अब मैंने कहा कि भैया n is equal to one पे क्या करो, चेक कर लो, n is equal to one पे चेक करो, ठीक है, मैंने वन लिखा। अब मुझे बताओ इस वन का मतलब क्या हुआ, इस सीरीज की जो फर्स्ट टर्म है, इस सीरीज की जो फर्स्ट टर्म है बेटा क्या है, फाइव है, यहाँ पे बेटा फाइव लिख लो, ठीक है, इक्वल टू, अब ये वन है बेटा, वन क्या है, n is equal to one माना, इसको यहाँ पे बेटा पुट कर लो, क्या आया, one plus one divided by two आया, तो क्या आ गया, five is equal to one है, नहीं, तो यहाँ पे क्या आ गया बेटा हमारा फॉल्स आ गया। तो देखो बेटा mathematical induction ने हमें अपने पहले स्टेप में ही बता दिया कि भैया जो ये सीरीज है ये वैलिड नहीं है। तो बेटा मैं आपको समझाना ये चाहता हूं कि जो आपका mathematical induction है तो बहुत ही बेटा क्या है, बहुत ही कंक्रीट है, ठीक है ना। तो जो आप ये mathematical induction पढ़ रहे हो, आप बड़ी क्लासेस में जाओगे ना तो वहां पे आपको मिलेगा एक स्ट्रॉन्ग mathematical induction, ठीक है ना। ये क्या बेटा एक जनरल mathematical induction है, वहां पे मिलेगा बेटा आपको स्ट्रॉन्ग mathematical induction, ठीक है, वो इससे भी ज्यादा कंक्रीट और सॉलिड है, लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है। वहां पे बस एक चीज ये है कि वहां पे वो मानता है कि भैया के के लिए अगर वो ट्रू है तो के से पहले जितने नंबर है उसके लिए भी ट्रू है, ठीक है। आपको मैं कंफ्यूज नहीं करना चाहता, तो बेटा कभी आएगा सिलेबस में तो कभी पढ़ेंगे उसको हम, ठीक है ना। तो अभी आपके इसमें क्या बेटा जनरल mathematical induction है, ठीक। तो अभी हमने यहाँ पे अपना समझा mathematical induction क्या है। अब मैं आता हूँ बेटा यहाँ पे डोमिनोज वाले एग्जाम्पल पे कि मैंने डोमिनोज का यहाँ पे एग्जाम्पल क्यों लिया। हमारा जो mathematical induction बेटा लगता है वो सिर्फ और सिर्फ नेचुरल नंबर्स के ऊपर लगता है, इस चीज का आपको बिल्कुल ध्यान लेना, ठीक है ना। तो जो हमारे डोमिनोज होते हैं, जो हमारे डोमिनोज होते हैं बेटा वो किसको रिफ्लेक्ट करते हैं, एक नेचुरल नंबर को वहां पे रिफ्लेक्ट कर रहे थे, तो वहां पे मैंने उसका आपको एग्जाम्पल दिया था, ठीक है ना। तो ये फ्रैक्शंस के ऊपर नहीं लगता और हमेशा क्या होता है बेटा वन से स्टार्ट होगा, इन्फिनिटी तक जाएगा और सिर्फ और सिर्फ हमारे नेचुरल नंबर्स के ऊपर बेटा mathematical induction अप्लाई होगा। क्लियर? हाँ जी सर, एकदम क्लियर। तो बेटा हमने पूरा गहराई से एक एक चीज को समझा कि भाई mathematical induction किस तरीके से हमारे पास आया और कैसे आया और किस तरीके से हम इसको चेक करते हैं, ठीक। अब क्वेश्चंस बेटा कुछ भी इसमें क्वेश्चंस नहीं है। अगर मैं बात करूं बेटा क्वेश्चंस की, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बेटा equal addition, one upon addition, multiplication, divisibility और इनइक्वालिटी, ठीक है बेटा, ये पांच टाइप के आपके NCERT में क्वेश्चंस हैं, ठीक है। मैंने क्वेश्चंस लिख भी दिए भैया, इक्वल एडिशन वाले कौन से हैं, ठीक है, कौन कौन से क्वेश्चंस है, ये बेटा आप कॉपी कर सकते हो, ठीक। तो ये क्वेश्चंस जो है बेटा हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। एक बार आप खुद इस कंसेप्ट को दोबारा से रिवाइज कर लो अच्छे से कि भाई ये क्या कंसेप्ट है, ठीक है। तो मेन चीज है बेटा इनमें तीन स्टेप हैं, जिसमें से थर्ड स्टेप ही है हमें जो सोल्व करना है। क्लियर हुआ? ठीक है। तो बेटा आज के लिए इतना ही, इस चैप्टर को आप अच्छे से रिवाइज करो, नेक्स्ट क्लास में बेटा ये क्वेश्चंस हम अपने कवर करेंगे, ठीक।